वो लोग बोलते हैं कि कोठे में बेच देंगे, गलत तुम लोग का हत्या कर देंगे, कोई तुम लोग को पुलिस बचाने नहीं आएगा, ऐसे ऐसे धमकी दिया जाता है।
जहाँ आदिवासी पर अत्याचार होगा या भाड़ेदार होगा और उसको हिदायत देंगे, सब समाज के लोग जाएंगे, नहीं तो गट्टा पकड़ के उसको बाहर निकालेंगे और बताएंगे कि आदिवासी समाज क्या होता है।
उस दिन बोला था कागज आप लोग दिखाइए अपना खतियान, तो हमने तुम कौन होता है हमको कागज दिखाने वाला?
बाप रे, मतलब रेंटर मालिक को बोल रहा है कागज दिखाओ।
कागज दिखाओ, नक्शा दिखाओ। तो हम बोले आप लोग दिखाइए, आप लोग थाना पुलिस लेके आए हैं, आप लोग दिखाइए है कि नहीं है।
और इस पर तीर धनुष लेके जाएंगे, क्योंकि देख रहे हैं कि ज़्यादातर आदिवासी को सीधे साधे समझ करके कभी बताइए इन लोग पत्थर मारता है, कभी देखते हैं कि इस पर चुटिया से गुंडा ला करके वहाँ घुमाते रहता है, देखते हैं कितना गुंडा है Ranchi में।
हम लोग डरता रहे हैं और हम लोग डर भी रहे हैं कि कुछ कर देगा, कुछ कर लेगा, भिड़ा देता है तो हम लोग को बोलती भी बंद कर देता है। हम लोग अपने सीधा साधा थोड़ा है, लेकिन वो सबको बोलता है बेच देंगे, पुलिस के पास जाओ, कुछ कर लेगा नहीं, कुछ नहीं करेगा। हम लोग आज तक पुलिस के पास नहीं गए हैं।
राजधानी Ranchi में आदिवासियों की हालत बद से बदतर होते जा रही है। कैमी ज़मीन कह ले या रैयती ज़मीन कह ले, बहुत बड़े पैमाने पर लूट हो रही है। लेकिन अब आदिवासियों के किराए में रहने वाले गैर आदिवासी भी अब उस मकान को अपना कहने लगे, ये हालत हो गई। उस ज़मीन के जो मालिक है, वहाँ के जो किराएदार के जो मालिक है, यानी कि जो आदिवासी मालिक है, उसको ही घर से बेघर करने की बात हो रही है और उस पर ही केस किया जा रहा है। ये घटना है साउथ ऑफिस पाड़ा की, डोरंडा इलाके की है, डोरंडा थाना के अंतर्गत आता है। मेरे साथ एलियस खलखो जी हैं और उनके किराएदार हैं संतोष शर्मा, बढ़ई का काम करते हैं। लेकिन उनकी हिम्मत देखिए, पाँच साल से ना रेंट भरे हैं और ना किराए के लिए एक पैसा दिया है इन्होंने, और आज पाँच साल रहने के बावजूद, मुफ्त में रहने के बावजूद आज इनको इनके ही मकान में रहकर गाली दे रहे हैं, धमकी दे रहे हैं। और आज ये आफत आ पड़ी है कि एलियस जी को आज एस टी एस सी थाना आना पड़ रहा है और इसलिए अभी अब राजधानी Ranchi के एस टी एस सी थाने में है, जो चडरी में है। फिलहाल क्या मामला है, बातचीत करते हैं एलियस से। एलियस दा की तबीयत बहुत ख़राब है, हम चाहेंगे जितनी बात हो सके उतना ही इनसे जानने की कोशिश करेंगे, बाकी इनके परिवार वाले हैं। दादा कहाँ रही सिला, पूरा पता तो बताओ पहले।
साउथ ऑफिस पाड़ा डोरंडा, हम लोग साउथ ऑफिस पाड़ा डोरंडा में।
हम्म अच्छा, का संतोष शर्मा के हो?
वो हम इनके रेंटर रहो तो भाड़ा में दे रही तो भाड़ा मांग ली तो भाड़ा उड़ा नहीं देवा तो और गाली गलौज कराए ना, मतलब
हम्म
मांगे।
वो कौन कुकुर सब साला तुम लोग को ये कर देंगे, वो कर देंगे, मार देंगे तो ये कर देंगे बोल के डराने धमकाने, उसका कौन सब परिवार सब आते हैं जाते रहते हैं।
कभी तो के हाथ उथ भी उठाए होगा?
हाँ कभी कभी हम लोग मतलब आपस में जैसे लड़ाई झगड़ा होता है तो मार मार से मार पीट जैसा हो जाता है घर में घर।
फ़िलहाल एलियस दा की तबीयत ठीक नहीं है तो हम ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे। यह जगरा उनकी पत्नी हमारे साथ है, बातचीत करते हैं। दीदी, क्या मामला है, काहे इतना परेशान है आप लोग?
पाँच साल से हम लोग घर में रह, रहते हैं। अब भाड़ा भाड़ा मांगने जाते हैं, भाड़ा नहीं देता है। मेरा अपना मकान है बोलता है।
भाड़ा में रह के कोई किसी का अपना मकान हो जाता है?
बोल का कर लेगा तुम लोग, कोल कुत्ता लोग हाँ, फिर आता है उसका भाई लोग, तेरा पांच बेटी है उठा के ले जाएंगे हम।
ऐसे बोलता है।
और चुटिया से बुला के ले लेकर आता है और गेट के सामने खड़ा रहता है और डराता है, धमकाता है हम लोग।
तो पाँच साल से दीदी आप लोग ये सब बर्दाश्त कर रहे हैं?
हाँ हाँ, हम लोग को नहीं पता था S T S T court है, अभी हम लोग को पता चला।
हैं? हम्म हम्म तो पाँच साल से ये सब बर्दाश्त कर रहे हैं?
हाँ, पाँच साल से बर्दाश्त कर रहे हैं।
बेटी लोग को वो और क्या क्या धमकी देता है?
बेटी लोग को कोठा में बेच देंगे बोलता है, तो उसका पापा डर जाता है। उसका पापा बीमार है, हम घर में नहीं रहते हैं, काम करने जाते हैं।
क्या काम करते हैं दीदी?
हम संत जेवियर स्कूल का हेल्पिंग स्टाफ हैं। बोल के उसका पापा को बोलता घर बंद करके रखना।
अपने ही घर में बंद होके रहते हैं आप लोग?
करके रहते हैं
बंद कर।
हम लोग। दो गोतनी संत जेवियर में करते हैं, मेरी गोतनी है हाँ।
इतना डरे हुए हैं। देखिए, अपने ही घर में दरवाज़ा बंद करके रहना पड़ रहा है। और लोगों से बातचीत करेंगे, लेकिन प्रेम शाही दा अभी हमारे साथ हैं और इन पूरे परिवार को दादा साथ दे रहे हैं और थाना तक लेके आए हैं। आवेदन भी बाकायदा दे दिया गया है। अब देखते थाना क्या करवाएगी, लेकिन प्रेम शाही दा से बातचीत करते। दादा, लगातार आप आदिवासी समाज की, आदिवासी हर परिवार की मदद करते हैं, आपके ऊपर केस भी हो गया, लेकिन लगातार आप मदद के लिए अब भी आगे बढ़े हैं। क्या मामला है एलियस जी का?
देखिए, ये आवेदन आया था, जैसे आप आपको मालूम होगा मीडिया के माध्यम से, और हम लोग का पूरे अभियान चल रहा है ज़मीन को बचाने के लिए। तो इसी अभियान के तहत आवेदन आया कि साउथ ऑफिस पाड़ा जो डुंडा थाना के अंतर्गत आता है, इलियास खलखो का घर है, और कोई संतोष शर्मा नामक जो है इन्होंने किराए में दिया था पाँच साल पहले। तो देख रहे हैं कि ज़मीन की लूट की नीयत से वो ज़मीन खाली नहीं कर रहा है, किराया घर खाली नहीं कर रहा है। तो इसी आलोक में हम लोग जनजातीय थाना आए थे, अनुसूचित जाति जनजातीय थाना आए थे। यहाँ के बाद हम लोग उपायुक्त कार्यालय जाएंगे, यहाँ के एसएसपी के पास जाएंगे और कहेंगे कि यदि आप यदि खाली नहीं कराते हैं तो समाज अपने हाथों पे खड़ा करेगी, चाहे हम सर कटा जाएं, चाहे केस हो, एक हज़ार केस हो, लेकिन जा, लेकिन जहाँ आदिवासी पर अत्याचार होगा या भाड़ेदार होगा और उसको हिदायत देंगे, सब समाज के लोग जाएंगे, नहीं तो गट्टा पकड़ के उसको बाहर निकालेंगे और बताएंगे कि आदिवासी समाज क्या होता है।
नहीं, यहीं पे नहीं, उसी में अगर थाना मदद नहीं करती है और आप लोग जब चढ़ाई करते हैं तो थाना को फिर आपत्ति होने लगता है, केस करने लगते हैं।
केस करने दीजिए, बिरसा मुंडा बहुत केस खाया था, हम भी केस खाएंगे, लेकिन जब मैकेनिज्म में है, संवैधानिक रास्ते में हम लोग जाना चाह रहे हैं, अब यहाँ जा रहे हैं, अब हरकत में नहीं आएगा तो हम निश्चित रूप से हम लोग बिरसा मुंडा और सिद्धू कान्हू के तर्ज पर जाएंगे और इस पर तीर धनुष लेके जाएंगे, क्योंकि देख रहे हैं कि ज़्यादातर आदिवासी को सीधे साधे समझ करके कभी बताइए इन लोग पत्थर मारता है, कभी देखते हैं कि इस पर चुटिया से गुंडा ला करके वहाँ घुमाते रहता है। देखते हैं कितना गुंडा है Ranchi में।
देखिए, इतनी बड़ी बात स्टेटमेंट माँ ने कह दी कि बेटियों को बोलते हैं कोठे में बैठा देंगे।
बिल्कुल सब बोलता है, उसको ये लोग उल्टा केस कर दिया है कि ज़्यादा करोगे तो तुम लोग जेल भेजेंगे। देखिए ये कहाँ है इनको रईत लोग हैं, देखिए ये लोग बोल भी नहीं पाता है, साइन भी नहीं कर पाता है। बेचारे लोग हम लोग को पकड़ा, तो इसलिए हम लोग अभी थाना पर आए हैं और थाना आने के बाद जैसा जैसा ऐसा मामले आएंगे उसको मैं चैलेंज करना चाहता हूँ कि मतलब ये जो प्रशासन यदि हरकत में नहीं आएगा तो हम लोग सीधी कार्रवाई करेंगे।
लेकिन प्रेमसाई दा, एक बात को समझने की कोशिश हम अगर कर रहे हैं तो देखिए ज़मीन तो बिक रही है, लेकिन अब किराए में भी इस तरह की कहानियां निकल के आएंगी तो
लोग इसीलिए आया है, बाहर के लोग इसीलिए आया है। और हम आदिवासी समाज से भी निवेदन करेंगे किसी को बाहरी को किराया ना दें और दे भी तो एग्रीमेंट कराएं, ताकि ये पता चले कि भाई हम इन्होंने लिखा पढ़ी विश्वास से दे दिया। आदिवासी समाज पहले पूरा विश्वास में देते थे, लेकिन अब लिखा पढ़ी करके देना है। और हम निवेदन करना चाहेंगे आदिवासी समाज से आपके मीडिया के माध्यम से कि कोई भी व्यक्ति को किराया देने के पहले लिखा पढ़ी कर लें, नहीं तो फजीयत में डाल देगा, क्योंकि पूरा मैकेनिज्म आदिवासी ज़मीन पर नज़र है, वकील पर है, नेता पर है, प्रशासन पर है, सभी को। 99% मामला ऐसे आते हैं कि आदिवासी समाज तड़प रहा है। इसलिए आदिवासी समाज को आगे आना होगा और इसकी समस्या का समाधान के लिए कोई भी हद तक जाना होगा, हम जाने के लिए तैयार हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और परिवार वालों से बातचीत करते हैं। एलियस दा के छोटे भाई हमारे साथ हैं। का का बोले ना दादा?
उमन बोले ना कि तुम लोग यहाँ से तुम लोग को भगा देंगे, रहेगा तो सर तुम लोग दादागिरी करते हैं, अपने लोग दादागिरी करता है, टूटिया सब आदमी बुला लेता है कहाँ कहाँ से, गे, हम लोग का गेट को खोल देता है और
हम्म?
अब घसीट के कोर्ट तक ले जाएंगे बोलता है, और घसीट घसीटा भी है।
लेकिन तो ही तो मालिक ही ना, मालिक के, के घसीट तो ये बताओ।
हम लोग हम लोग घसटा रहे हैं और हम लोग डर भी रहे हैं कि कुछ कर देगा, कुछ कर लेगा, भिड़ा देता है तो हम लोग को बोलती भी बंद कर देता है। हम लोग अपने सीधा साधा थोड़ा है, लेकिन वो सबको बोलता है बेच देंगे, पुलिस के पास जाओ कुछ कर लेगा नहीं, कुछ नहीं करेगा। हम लोग आज तक पुलिस के पास नहीं गए हैं।
एलियस जी की बेटी हमारे साथ हैं। क्या बात है मैया बताओ तो थान जैसे बाबा बताए कि थाना जाते हैं, क्या बोलता है थाना वाला?
नहीं, बाबा चाचू जो थे उन्होंने उन्हें रहने के लिए दिया, लेकिन उसके बाद अब उनका उनकी दिक्कतों का सामना हमें तमाम भाई बहन को करना पड़ रहा है। बस वही है। और गाली गलौज हो रहा है। अब ये लोग है सीधा सपाट होने के कारण, देने के कारण उन उन दिक्कतों को अब हमें सामना करना पड़ रहा है। या ये कर देंगे, वो कर देंगे, मार देंगे। आदिवासी क्या कर सकता है, कुछ कर सकता है, है उसमें कोर्ट तक घसीटेंगे। चलो
कुछ ऐसा कुछ गलत व्यवहार भी हुआ है क्या बेटियों के साथ?
हाँ हुआ है, तभी तो हम यहाँ पे आके ये सारे कुछ बोल रहे हैं कि मारपीट, हमारे बाउंड्री है, छेड़खानी है, गेट को धड़ाम धड़ीम करना, वहाँ पे डरा के धमकाना और चेयर वेयर लगा के बैठ जाना और निकलने घुसने के लिए भी हमें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
क्या आपकी माँ बता रही है कि बेच देंगे, कोटे में बैठा देंगे, इस तरह की धमकी दे रहे हैं।
इस तरह की भी धमकी दिया जा रहा है कि ये कर देंगे, वो कर देंगे, कोठे में बेच देंगे।
परिवार की एक बेटी हमारे साथ है और लगातार यहाँ महिलाओं को टारगेट किया जा रहा है, बेचने तक की बात हो रही है। बात करते हैं, क्या नाम है?
ईशा।
ईशा, क्या क्या बोला जाता है?
वो लोग बोलते हैं कि कोठे में बेच देंगे, गलत तुम लोग का हत्या कर देंगे, कोई तुम लोग को पुलिस बचाने नहीं आएगा, ऐसे ऐसे धमकी दिया जाता है।
क्या डर लगता है?
हाँ लगता है।
लोग भी आते हैं बात।
आते हैं बाहर से लोग आते हैं, गेट में खड़े हो जाते हैं, एकदम घुसते निकलते जाते हैं, देख के एकदम आंख में आंख देख के निकल जाते हैं, वैसे ऐसे करते हैं। हम लोग घर के अंदर चले जाते हैं देख के।
आप अपने ही घर में, अपने ही बाउंड्री के अंदर डर रहे हैं ईशा?
डरना पड़ता है क्योंकि कुछ कर देंगे तो हम लोग भी तो डर ही रहे हैं कि कुछ हो जाएगा, क्योंकि सब अभी हम लोग के घर में बीमार है, जो मेल पर्सन है वो भी बीमार है, तो इसीलिए डर भी लगता है कि कोई बचाने वाला होगा नहीं। इस हिसाब से हम लोग घर में घुस जाते हैं फिर।
एस टी एस सी थाना आए, बड़ा बाबू से मिले, कैसा लग रहा है? कुछ आराम, कुछ सुरक्षित महसूस हो रहा है?
वो बोले हैं कार्रवाई होगा तो अच्छा ही लग रहा है अभी सुन के कि मे भी हो जाए कार्रवाई, तो उस हिसाब से हम लोग अभी सेटिस्फाइड है।
हम्म, बिल्कुल, घर की बेटियां हैं, डरी हुई। देखिए माहौल कैसा है कि अपने ही बाउंड्री के अंदर, अपने ही घर में ये डर रहे हैं। फिलहाल शिवादा हमारे साथ है, बाकायदा शिवादा यहाँ पे परिवार की मदद के लिए आए हैं। शिवादा, कहानी आपने पूरी तरीके से जान ली है, क्या लग रहा है ज़मीन के साथ साथ अब किराए का मकान भी लूटने के लिए आ गए हैं लोग?
देखिए, एगो कहावत है कि दोना दो कोना मत दो, वो सही साबित हो रहा है। और हम लोगों का आदिवासी समाज इतना सीधा साधा है, इतना सुशील है कि लोग माने बाहर से भी लोग आते हैं, उसको सम्मान देने का काम करते हैं।
सम्मान देते हैं, सम्मान देने का काम भी करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो आदमी को मैंने कोना दिया, वही आदमी उस ज़मीन को हड़पने के लिए षड्यंत्र रच रहा है। ये बड़ी दुर्भाग्य की बात है। मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी आदिवासी को निवेदन करना चाहता हूँ कि भाई आप सुधर जाओ। देख लो तेरे, तुम लोगों के सामने में किस तरह से आदिवासी महिलाएं, आदिवासी बहन जो पीड़ित है, जिसको रेंट में घर दिया और उसको रहने के लिए जगह दिया, लेकिन वही आदमी आज उस जगह को हड़पने के लिए नाना प्रकार का षड्यंत्र रच रहा है। ये बड़ा हाँ, केस भी कर दिया, केस भी कर दिया।
केस भी कर दिया है।
जमीन मालिक के पास खाता खतियान सब है, रहते हुए उसको बोला जा रहा है कि तुम खाली करो। उसका बेटी, उसका माँ, उसका पति के साथ अब भद्र त्यौहार व्यवहार किया जा रहा है। ये बहुत गलत बात है, ये बहुत गलत बात है। हम लोगों के बीच में बात आई तो हम लोगों को बहुत दुख लगा कि एक आदिवासी महिला इस झारखंड राज बना झारखंडियों के लिए, और झारखंड राज बना तो यही सब कोई कल्पना करते था, सपना देखता था कि नहीं यहाँ पर हमारा राज होगा, हमारा पास यहाँ पर रोजी रोजगार मिलेगा। आज देखिए बाहरी लोग किस तरह से हावी हो रहे हैं, हावी हो रहे हैं और ज़मीन मालिक का ज़मीन को, घर को लूटने का प्रयास कर रहा है। आज हम लोग एस टी एस सी थाना महोदय, प्रभारी महोदय के पास आए हैं और निवेदन दिए हैं। कानून प्रक्रिया लिखा पढ़ी सब हम लोग कर रहे हैं, लोगों को आवेदन दे रहे हैं, डीसी को देंगे, एसपी को देंगे, एसडीओ को देंगे और सबको आगाह करेंगे। हो सके तो हम लोग मुख्यमंत्री के पास भी जाएंगे और उसको बोलेंगे कि इस बात में आप अविलंब संज्ञान लीजिए और संज्ञान लेने के बाद तुरंत कार्रवाई कीजिए। अगर सारा प्रक्रिया पूरा होने के बावजूद भी अगर इस तरह का अगर ढील ढूल मूल नीति चलेगा तो समिति अपने तरीका से वहाँ खाली कराने का काम करेगा और जो वहाँ पर बेकब्जा करके रखा हुआ है उसको हम लोग घर से निकालने का काम करेंगे। या ये काम हम लोग पूरा समिति का लोग और ये बात पूरा संगठन में जाएगा, पूरा आदिवासी समाज में जाएगा और सभी को बताने का हम लोग काम करेंगे और जितना जल्द हो सके इस बहन को हम लोग न्याय दिलाने का काम करेंगे।
बिल्कुल, कुछ उसी किराए में रहने वाले जो अगल बगल के किराएदार हैं वो भी आए हैं इनका साथ देने, उनसे भी बातचीत करते हैं कि क्या माहौल है वहाँ का। ज़मीन मालिक जो एलियस जी हैं उनका कहना है कि सात आठ किराएदार हमारे यहाँ रहते हैं, किराएदार बाकायदा उनका साथ देने एस टी एस सी थाने तक आए, उनसे बातचीत करते हैं। दीदी कब से रह रहे हैं एलियस जी के यहाँ?
हम लोग बीस पच्चीस साल से हो हाँ हो गया बीस पच्चीस साल।
बीस पच्चीस साल से।
जब से मेरा बच्चा एक साल का था ना तब से यहाँ है हम लोग।
अच्छा ये बताइए कि जो संतोष शर्मा है, कैसा उनका व्यवहार है, क्या लड़ाई झगड़ा होता है, इनको परेशान करते हैं?
उसको परेशान करते हैं और घर खाली नहीं करते हैं और क्या बोलते हैं, कुछ बोलने से पुलिस को बुला देता है। पुलिस तो बोला तीन महीना में खाली करेगा, लेकिन कुछ लोग खाली नहीं कर रहे हैं वो लोग।
लड़ाई झगड़ा कभी देखे हैं दीदी?
हाँ होता है, पुलिस अपने लोग खुद बुला के आता है, हम लोग तो कुछ बोलते नहीं हैं, हम लोग पानी उनी भरते हैं तो अपने लोग खुद आता है, पुलिस को बुला देता है, लड़ाई झगड़ा वो लोग खुद करता है।
क्या बोलता है?
क्या बोलेगा, हम लोग घर खाली नहीं करेंगे, कुछ नहीं कर सकता है बोल के बोलता है।
अच्छा, आप तो बीस बीस पच्चीस साल से रह रहे हैं दीदी, कोई रेंटर का ये हक है बोलने का कि हम घर खाली नहीं करेंगे?
हम लोग नहीं कर बोल सकते ना, हम लोग रह रहे हैं वही बहुत है, हम लोग को रखा वही बहुत है, इतना दिन से हम लोग हम लोग कुछ नहीं बोलता है, वही बहुत है हम लोग के लिए।
हम्म, वहाँ की जो बच्चियाँ हैं, इनकी जो बेटियाँ हैं, बहुत डरी हुई हैं। कभी
हाँ कभी देखिए पुलिस वुलिस को बुला देगा तो उसका बाप बीमार होता है, भैया बोलते हैं हम लोग, भैया बीमार होते हैं हमेशा, तो कोई भी डर लगेगा ही ना, पुलिस वुलिस को बुला देगा, अकेले भाभी लोग सब काम करने चले जाते हैं तो कोई भी अकेले रहेगा तो डर लगेगा ही ना।
ये बच्ची लोग बोल रही थी गुंडा भी बुला के लाते हैं चुटिया से।
हाँ, रात को गेट तड़पता है, कुछ कुछ किसी किसी को बुला के घुसाती है अंदर में।
सही में?
हाँ घुसाती है अंदर में। हम लोग तो दिन भर हम लोग भी देखिए घर घर में काम करते हैं, हम लोग तो दिन भर नहीं ना रहते हैं, लेकिन आना जाना देखते रहते हैं तो हम लोग देखते हैं ना।
तो, तो आप लोग को भी डिस्टर्ब होता होगा उनकी वजह से?
नहीं होगा डिस्टर्ब, सबको होगा डिस्टर्ब, हम लोग रहते हैं तो डिस्टर्ब होता ही है ना।
एलियस जी लोग का व्यवहार कैसा है?
अच्छा है, उसी के लिए हम लोग बीस पच्चीस साल से ना है ना। कि देखिए हम बीमार उमार होते हैं तो हमेशा लोग साथ देता है, दवा ववा सब ला देता है, अपना भाई जैसा करता है, माने भैया भाभी जैसे ही करते हैं व्यवहार, हम लोग को हमेशा साथ देते हैं, तभी ना इतना साल से हैं। व्यवहार अच्छा नहीं रहता तो हम लोग कितना साल रह नहीं सकते।
यही व्यवहार का गलत फायदा उठा रहे नहीं?
व्यवहार का गलत फायदा उठा रहे हैं। कहे हम लोग भी बोलेंगे कि हम लोग बीस पच्चीस साल से हम लोग का घर है, बोलेंगे नहीं ना होगा, होगा नहीं ना होगा।
किराएदार तो किराएदार ही होता है।
हाँ वही तो किरायादार ही रहेगा ना, तो लोग को भी सोच समझ के ही बोलना चाहिए ना, वैसा नहीं करना चाहिए।
सही बात है। कुछ और लोग आए हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं। तो और रहीसला हुआ?
हाँ, हम रहिला, हम ओकर पति है।
अच्छा, तो बीस पच्चीस साल से तो ही रहा था।
हमार हिसाब से तो ज़्यादा भी हो जात तो कहे कि हमार छुआ के पोता भी हो गलो हमार।
अरे
तब सोचे
तो इतना ही साल से तो रहा थी तो तो नहीं बोल हमर घर हो, हमर जमीन हो।
हम इनके वो सब आदत नहीं हो। अभी कहाँ कहाँ से आए के बैस जाए हैं, थोड़ा दिन भाड़ा दिलो, ओकर बाद में बाप हर मोर लोग कर बाद तो भाड़े नहीं देवत हो।
हम्म।
अभी जब घर खाली करवा ले बोलत हियो तो थाना पुलिस करत हो।
हम्म।
कम से कम बीसों बार पुरा दिलो थाना के बुलाए बुलाए के।
पोहे बोला
वो है, हम इन आज तक थाना नहीं जाई कंप्लेन करे, उकर देखा देखी हम इनके कदम उठाए पड़लो।
अच्छा, पुलिस आओला तो का बोलो संतोष?
सब तो ज़्यादातर तो संतोष बोलोला उकर जनी और संतोष के साला जे उस दिन बोला था कागज आप लोग दिखाइए अपना खतियान, तो हमने तुम कौन होता है हमको कागज दिखाने वाला?
हम्म? बाप रे, मतलब रेंटर मालिक को बोल रहा है कागज दिखाओ,
कागज दिखाओ, नक्शा दिखाओ। तो हम बोले आप लोग दिखाइए, आप लोग थाना पुलिस लेके आए हैं, आप लोग दिखाइए है कि नहीं है। तो डोंडा थाना कागज भी देखा, वो लोग का फॉल्स था, फाड़ चीर के फेंक दिया डोंडा थाना, फॉल्स कागज दिखा।
हम्म। हम्म।
अब ओरिजिनल रहे तब ना दिखाएगा वो लोग।
लेकिन घर खाली नहीं कराए पारलो डोरंडा थाना।
नहीं करे खोजा तो थाना बोल दिलो हमारा काम नहीं है थाना घर खाली कराने का।
अच्छा, तो किसका काम है भाई घर खाली कराना?
अब तो पुलिस ना सजेशन देगा किसका काम है क्या काम है। हम लोग कैसे कर, अगर लड़ाई झगड़ा करना रहता तो आज तक हम लोग को बस नहीं भी नहीं देते।
हम्म।
हम लोग
फिर तो ही बताओ ना कि तो पच्चीस साल से रहा थी, सुकर से भी ज्यादा समय से, और वो पाँच साल से रहा था के अपन बतात हो हैं?
हाँ। हम इनके वैसा आदतें नहीं हो केकरो जमीन के काहे हम जबरदस्ती हथियाबू।
हम्म।
भाड़ा दे बहुत वही बहुत हो रहत ही भाड़ा देवत ही हर महीना, जे भाड़ा ले से भाड़ा देवत ही।
एलियस कर परिवार कर कैसन व्यवहार हो?
ये सब के बहुत अच्छा हो व्यवहार। इलियास के होलो बेटा बेटी बन के रहोलो, ओकर बहरिया कर भी होलो, दोनों भाई के बाल बच्चा बीवी बच्चा सब कर व्यवहार एक हो। हम इनसे कभी ऊंचा नीचा बात नहीं होए।
हम्म।
तो उके तो बोले वाला है ही नहीं हमें।
हम्म।
अपन कोई जेठसाला की का चुटिया थाना में पुलिस हो वो है मन के लेके आओ।
अच्छा,
हम इनके धमकी देवे ले कि घर नहीं खाली करेंगे, आप लोग को जो करना है सो कर लीजिए, देखते हैं कितना तुम लोग के पास पावर है।
का धमकी देवलन?
अब हम इन तो काम धंधा धंधा करे वाला कहाँ पावे पैसा कि आदमी लगा के खाली करवाबे। अब जे कर तो प्रशासन है ना कर तो।
फिलहाल आदिवासी जन परिषद की महिला मोर्चा की उपाध्यक्ष हमारे साथ है सेलिना जी। दीदी ये बताओ, रेंटर में रहे वाला मालिक हो सकौला का?
कभी नहीं। अब देखा जाए तो अभी जैसे समय आ गया है कि बाहर से आके रेंट मांग के रेंट भाड़ा भी नहीं दे रहे और सीना जोड़ी की तरह का मतलब बोल रहे कि नहीं हम यहाँ के मालिक हैं। तो हम ये बोलना चाहते हैं, जब ये बात आई मेरे पास सबसे पहले कि दीदी ऐसा ऐसा बात है, मेरे संगठन में जो काम कर रही है, तो वो काम को देख के मेरे पास आई। तो हम बोले ठीक है, हम लोग एक दिन जाएंगे, बैठेंगे, सारा मामला देखें। तो मुझे इतना ख़राब लगा कि आ, अभी भी हम लोग के आदमी आदिवासी लोग चेते नहीं हैं, मतलब कि किसी को भी भाड़ा दे दे रहे हैं, ना उनका एग्रीमेंट कर रहे हैं ना कुछ, बस भाड़ा दे दिए। और यहाँ तक कि एक महीना नहीं दिए, दो महीना नहीं दिए, उसके बाद से तो बंद।
पाँच साल?
पाँच साल, पाँच साल सोचिए कम है।
पाँच साल वो तो दिए हैं भाड़ा के कुछ आमदनी हो कुछ करें हम।
हम्म।
पाँच चार बेटी है चार बेटी को पढ़ाना और खुद उन लोगों को दोनों पापा और उसका चाचा कुछ नहीं करते हैं। दोनों उनकी चाची और मम्मी लोग स्कूल में काम करती है। तो बताइए अगर भाड़ा दे रहे हैं कुछ आमदनी के लिए ना कर रहे हैं। अब उसका उनका फ़ायदा उठा रहे हैं कि इनका घर में कोई तो जेंट्स है नहीं कोई बोलेगा नहीं। पूरा धमकी भी दे रहे हैं। जब मैं गई वहाँ देखी तो देख के तो लग रहा था कि मैं खुद उनको हाथ पकड़ के खींच के निकाल हाँ मेरे सामने हुआ जब मैं गई थी वहाँ तो देखे कि एकदम पूरा मैंने हम जैसे गए तो बाहर निकल निकल के झाँक के देख रहे हैं अच्छा ये है वो है कह के।
अच्छा आपके सामने हुआ है क्या?
दो दिन नहीं मैंने हमको नहीं मैंने दूर से हम लोग देख रहे थे।
आप ही को?
उसके बाद तो फिर दो दिन के बाद फिर वही उस समय तो ये लोग हम बोले कि जो भी करते हैं तो पूरा वीडियो बनाइए।
हम्म।
जब उन लोग वीडियो भी बनाए हैं सारा चीज़ देखे बताइए अपना कैंपस के अंदर में अपने ही गेट में अपना पानी उनको मतलब देने नहीं दे रहे और लड़की लोग जा रही है आ रही है चार गो लड़का को बैठा के रखते हैं। तो आप सोच सकते हैं कि जो सामने में चार लड़का बैठे रहेगा वो लड़की वहाँ से गुजरेगी अपना घर में अपना कैंपस में। जब अपना घर में घर में कैंपस में सुरक्षित नहीं है तो हमारी महिला कहाँ जाएगी?
आप अ, अ, महिला मोर्चा की आप उपाध्यक्ष हैं दीदी, ये बताइए जो स्टेटमेंट है कि तुमको बेच देंगे, तुमको कोठा में बैठा देंगे, कितना बड़ा अपराध है ये?
बहुत बड़ा अपराध है। मैं तो यही कहती हूँ कि जो जिस समय वो बोला गया था अगर सच में उस समय का अगर वीडियो रहता ना तो उसको तो हम लोग खुद घरे वाले जाके उसको निकलवाते। और जो कोठा में बेच देने के बाद ये स्टेटमेंट सोचिए जो हुआ सो हुआ छोड़ दीजिए लेकिन ये एक लड़की के ऊपर में वो भी आदिवासी जो कि बोल नहीं पा रही है रो रही है इनका अंदर में इतना भड़ास है लेकिन मैंने मीडिया में बोल नहीं पा रही है।
हम्म।
तो समझ सक रहे हैं कि क्या है। आज हम आज मेरे पास आई है तो हम बोले कि नहीं ठीक है आप चिंता मत कीजिए जो हो रहा है उसी को आप बताइए।
हम्म।
तो मैं वही आज एस टी एस सी थाना लेके आई हूँ कि आप देखते हैं प्रशासन हमारे क्या मदद करती है। अगर प्रशासन मदद नहीं करेगी तो संगठन हम लोग मजबूत है जाके हम लोग निकाल बाहर करें।
फिलहाल आप अंदर गए थे, बड़ा बाबू क्या बोले?
बड़ा बाबू बोले कि हम लोग देख लेते हैं और फ़ोन नंबर सब लिए हैं जैसा होगा हम लोग कार्रवाई करेंगे और जल्द से जल्द कार्रवाई करेंगे।
हम्म, बिल्कुल। तो देखिए हम बहुत सारी कहानियाँ लेके आते हैं आदिवासियों की कि कहीं ज़मीन लूटा रहा है, किसी का रैयती प्लॉट है, किसी का कैमी प्लॉट है, किसी किसी का धार्मिक ज़मीन पर भी यानी कि कह ले पहनाइन भूतखत्ता ज़मीन पर भी लूट हो जाती है। लेकिन आप यहाँ पे कहानी एकदम नई है कि जिनकी अपनी ज़मीन है, जिनका अपना बाउंड्री है, जिनका अपना रेंट है, वही आज आदमी अपनी पहचान के लिए मोहताज हो गया। और एस टी एस सी थाना अपनी फरियाद लेके आया है कि वहाँ पे जो मेरे किराएदार है खुद को मालिक बताने की कोशिश कर रहे हैं और हमें न्याय चाहिए।
पाँच साल से संतोष शर्मा ने रेंट नहीं भरा है, दो हज़ार रुपया महीना किराया है। तो आप जोड़िए कि कितना किराया ये उधार रखें और उधार रहने के बावजूद आज एलियस खलको से ही इन्हें इनकी ज़मीन का कागज़ मांगा जाता है, नक्शा मांगा जाता है कि आप प्रूफ करिए कि आप मालिक हैं। रेंटर प्रूफ नहीं करेगा कि वो आ, रेंटर है। फिलहाल डोरंडा थाना तीन महीने से लगातार इस मसले पे पड़ा है, पर अभी तक कोई रिजल्ट नहीं निकाल पाया है। आते हैं और फिर चले जाते हैं और यही थक हार के पूरा परिवार आज चडरी स्थित एस टी एस सी थाना आया है। बड़ा बाबू ने आश्वासन दिया है कि हम कार्रवाई करेंगे, लेकिन देखने वाली बात होगी कि आश्वासन कब तक आ, फल में आएगा, क्योंकि आश्वासन बहुत मिलता है एस टी एस सी थाना से, लेकिन रिजल्ट हमें बहुत कम ही देखने को मिलता है। देखना होगा कि इस बार के बड़ा बाबू क्या करते हैं, क्या दीदी, है ना?
हाँ, नहीं करेंगे तो फिर हम लोग करेंगे, कानून हाथ में लेंगे।
फिर आप लोग करते हैं तो फिर केस हो जाता है ना,
जब हम लोग कानून हाथ में लेते हैं तो फिर वही थाना प्रभारी बोलेंगे कि कानून था आप लोग हाथ में ले लिए हैं, तो हम लोग कहाँ जाएंगे?
केस हो जाता है। हम्म।
या तो फिर वही होगा कि मारपीट के द्वारा हम लोग को करना पड़ेगा, फिर केस लड़ेंगे तो केस लड़ते रहेंगे।
चलिए, तो हम हैं यहाँ पर, पूरी कहानी आपके सामने कि किस तरह से नॉर्थ ऑफिस पाड़ा के रहने वाले एलियस खलको लगातार परेशान है। पाँच सालों से बेचारा का तबीयत भी बहुत ख़राब है, बोल नहीं पा रहे थे। शुरुआत में ही कहा कि मैं बहुत कम बोल पाऊँगा, उनका बीपी फ्लैक्चुएट करते रहता है। हम हैं यहाँ पे, कोशिश करेंगे और बातचीत करने के लिए, लेकिन समाज के लोगों से भी आग्रह रहेगा कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो एलियस खलको की मदद ज़रूर करें, जो नॉर्थ ऑफिस पाड़ा के इर्द गिर्द रहते हैं, ज़रूर इस परिवार की मदद करें। कल को अगर बच्ची किसी तरह से उठ जाती है या किसी तरह से कुछ इनके साथ हो जाता है तो सारी जिम्मेदारी यहाँ पे संतोष वर्मा की होगी। हमें यहाँ पे कोशिश करते हैं लोगों से बातचीत करने के लिए, लेकिन अब इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।